अलो फ्रेंड्स आज का वीडियो में जो है हमारे पास में जो बार को जो हमारे पास में थ्रेडिंग कपलर लैपिंग जो होती है तो इस लैपिंग के इसाब से जो हमारे पास में जो डायक है तो हर डायक जो 16 mm का डाया है 30 mm है 25, 32 और 40 mm का जो डाया है इस सभी प्रकार के कुपलर है और ये जो हमारे थ्रेडिंग से इसकी number of थ्रेडिंग कितनी होनी कही है और रही जो कपलर है उनसकी डाया कितना होना चाहिए लेंड कितना होना है ये हमें इंटर्यू में बहुत सारा सवाल पुता है इस सवाल चो तो यह हमारा raw material है, यह देखिए, यह raw material से हमारा coupler बनाया जाता है, ठीक है, तो इसका हर डाया के इसाब से raw material सेम ऐसा रहता है, ठीक है, एक पीस है छोटा सा, जो आपके लिए दिखाने के लिए लाया हूँ, ठीक है, तो हम यहाँ से शुरू करने से पहले, सबसे पहले जो हम पहले बताते हैं, जो कपलर होता है, इस 16 mm से थ्रेडिंग कपलर चालो हो जाता है हमारा, जो 16 mm डाया है, उससे हमारा सबसे पहला थ्रेडिंग चालो करते हैं, तो इस 16 mm का जो डाया है, हम यहाँ कहा पर यूश करते हैं, स्रिप डावल जहां छोडते हैं, वही पर इसको यूश किया जाता है बागी जगह वरिटिकल में यूश नहीं करते है तो अभी याँ से要 से इसका जो ठीडिंग होता है गार इसकी हुटा हुट वो fix है, 7.5 से 8, यह जो नंबर दिख रहे हैं आपको, यह नंबर हमारा 7.5 से 8 होना चाहिए, देखें जैसे कि यह देखें, इधर से इसको भी पकड़ते हैं, एक, दो, तीन, अब हमी मैं क्या करता हूँ, जैसे counting कैसे करना है, देखें, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, सा और 8, यह 8 के सबसे हमारा थ्रेडिंग है, यह 16 mm का डाया है, देखें आपको, यह आपर डाया बार को, यह 16 mm है, ठीक है, इसका जो लेंद यह जो डाया है, वो डाया हमारा 25 mm का डाया है, और इसका लेंद जो है ऐसा, यह हमारा 46 mm लेंद है, ठीक है, यह हमारा 16 mm के लिए है है अभी यहाँ पर अमेरे हमारे हों 20 और 25 समीं के लिए अभी 25 दोनों उपे Haram यह नों दोनों कपनर हैं 20 और 25 समीं के लिए इसका कट रहता लग है सबसे पहले मैं इसका जानकारिंग रहा दिया 20 और 25 की जो thrading होती है यह अमरे ध्रेडिंग होती है 9 से 10 जो अमरे ध्रेडिंग counting करके दिखाते हैं 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8, 9 और 10 यह अमरे 10 thrading है इसी 25 mm के लिए भी 20 mm के लिए भी same numbers thrading होती है अब इसके जो coupler है 20 mm का हम पकड़ते है तो 20 mm को जो डाया होता है जो डाया होता है हमारा इसका 20 mm का है 32 mm का डाया और इसका लेंथ होता है वो 55 mm का ठीके अभी नंबर सो 25 का डाया है हमारा तो सेमी थ्रेडिंग नंबर सो होता है जैसे कि साड़े नव से 10 में थ्रेडिंग रहता है और इसका जो लेंथ है यह जो 25 mm का दीशमें णतेयं pasóisti का दाया हूँ 1789 और इसका लेंज जो हता है 18 confused 야ि यह अमरे होने के बाद में आगे आता है 32 म पास इसका यह 32 म का यह गिन का घंए 321 से तेरा होता है अभी हम काउटिंग कर रहे हैं एक दो तीन, चार, पाँच, छे, साथ, हाट, नव, दस, ग्यारा, बारा, यह इसा हमारा 12 से, मतलब 12 से 13 में हमारा number of threading है, ठीक है, इससी का जो 32 का बार है, हमारा, जो 32 का बार है, तो इसका जो हमारे पास में जो खपलर है, इसका जो डाया होता है वो डाया कितना है हमारा 48 और ऐसा हमारा लेंथ है 80 mm ठीक है मतलब डाया हमारा 48 है और लेंथ है 80 mm का यह हमारा 32 mm के लिए है अभी हमारे पास में 40 mm का यहाँ पर वर्टिकल नहीं है और ना ही यह थ्रेडिंग वाला हम आपको काउंटिंग करके दिखा स इसके लिए जो थ्रेडिंग होगी वह 15-16 नंबर्स थ्रेडिंग होना चाहिए ठीक है और यह जो हमारा 40 म का कपलर है इसके लिए जो डाया होता है ओ डाया होता है बुद्ध जो हती है वह 96 लेंथ होती है जैसे तो दिखा सकता हूं दिखिए 96 mm की लेंथ है और जो डाया बोला था मैंने 60 mm का तो यह 60 mm की 60 mm का डाया है ठीक है अभी और एक इसमें जो हमारे पास में यह सब थ्रेडिंग होने के बाद में इसको सेप्टी जैसे कि इसके अंदर में मिट्टी या जंग न लगे इसके लिए हम यह जो क्याप यू के लिए हम लगाते हैं जैसे हम आपको लोड दिखाते हैं साइट पे यह 32 mm का क्याप और 16 के लिए भी अलग होता है जैसा यह हमारा अभी लोड है यह यहाँ पर पूरा क्याप लगा के जो थ्रेडिंग है पूरा लोड बना के रखा हुआ है कि स्टैंड में हम यहाँ पर प्रॉपर्ली लोड करके रखा हुआ है इस से हमारा जंग न लगए है कि यह अमारा थ्रेडिंग मेशिन है यह त्रेडिंग में हम यहाँ पर 40 mm तक हम थ्रेडिंग कर सकते हैं और इसका नॉइज जो भी अभी दिया हुआ है प्रोपर ली रो मेंटरल के साथ में आपको दि नापिंग होता है वो 20 mm से आगे लापिंग होता है और जो मांन लिजे डावल्स छोड़ना होता है उसके लिए हमें 16 mm के लिए होता है ते देखिए इस के लिए घृह पहलुट समुर्ण क trustworthy लोगा तो 20 mm अच्छी समयम 32 समयम और चाले समयम और रायर सब राव मट्रल है इसके लिए यह सब जान करें आपके लिए वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेर जरू करना और चानू को हमारे सस्क्राब जरू करना थैंक यू सो मच